आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी सी Cheese paratha, या आप इसे चीज़ बर्स्ट पराठा भी कह सकते हैं, Cheese paratha की रेसिपी। तो इसके लिए हमने एक कप आटा लिया है, एक कप मैदा, थोड़ा सा पिज़्ज़ा सॉस और बारीक घिसी हुई cheese जो कि प्रोसेस्ड cheese मिलती है मार्केट में, और cheese की स्लाइसेस, दोनों में से आप एक भी यूज़ कर सकते हैं, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग। तो सबसे पहले हमें आटा लगा लेना है। इसके लिए मैंने एक कप आटा लिया है गेहूं वाला, और इसी के साथ मैं एक कप मैदा मिक्स करूंगी। आप चाहें तो पूरा गेहूं के आटे में भी इसे बना सकते हैं, और अगर आप चाहें तो पूरा मैदे में भी इसको बना सकते हैं। और इसके अलावा हमने यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल लिया है और एक छोटी चम्मच ऑयल। और अब हम इसका एक बहुत ही सॉफ्ट डो बना के रेडी करेंगे। तो ये देखिए हमारा सॉफ्ट डो बन के रेडी है। अब इसको गूंदने के बाद हम इसको लगभग 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे और 10 मिनट के बाद हम इससे पराठे बनाएंगे। तो 10 मिनट हो चुके हैं। अब थोड़े से सूखे आटे में हाथ को रोल करके और हमने इस तरह से एक छोटी सी बॉल ले ली है आटे की। हमें बहुत ज़्यादा बड़ी बॉल नहीं बनानी है, जिस साइज़ की रोटी बनाते हैं हम बस उसी साइज़ की बॉल चाहिए हम लोगों को। I mean जिस साइज़ की रोटी की बॉल बनती है उस साइज़ की। तो यहाँ मैंने चार बॉल्स बना के रेडी कर ली हैं। अब हमने ले लिया है ये cheese, ये पहले से मैंने घिस लिया है। आप प्रोसेस्ड cheese ले सकते हैं, मोज़रेला ले सकते हैं इसमें। और अब हमें इसमें डाल दिया है ऑरिगेनो, और इसके अलावा मैं इसमें डाल दूंगी चिली फ्लेक्स। ये दो जो बेसिक मसाले हैं ये इसको बहुत ज़्यादा टेस्टी फ्लेवर देते हैं। और अब हम इन्हें मिक्स कर लेंगे। नमक हम नहीं डाल रहे हैं क्योंकि cheese ऑलरेडी थोड़ा सा नमकीन होता है जो ऑलरेडी प्रोसेस्ड होता है। तो अब हमने एक लोई ली आटे की, यानी कि आटे की बॉल ली, और इस तरह से इसको हमें बहुत ही पतला बेलना है। थोड़ा सा सूखा आटा लगाते रहें जिससे कि आप इसको काफ़ी पतला बेल पाएँ। क्योंकि हमने इसमें मैदा मिक्स किया है तो इसको हम काफ़ी ज़्यादा पतला बेल सकते हैं। अगर आप प्लेन आटे का भी बना रहे हैं तो उसको जितना पतला हो सके उतना पतला बेलें, क्योंकि हम इस तरह की दो लेयर्स यूज़ करेंगे पराठे में। इसी वजह से हम इसको उस तरह से फिल करके नहीं बना रहे हैं जैसे हम नॉर्मल आलू और पनीर वगैरह के पराठे बनाते हैं। तो हम इस तरह की दो लेयर्स यूज़ करके इस पराठे को बनाएंगे। तो ये मैंने एक बहुत ही पतली सी लेयर बेल के रेडी कर ली है और अब हम इसको अलग रख देंगे और इसी तरह से एक और लेयर बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी दूसरी लेयर बन के तैयार है। तो मैं आपको पास से दिखा देती हूँ ये मैंने कितनी पतली बेली है। ये देखिए बहुत ही पतली बेली है मैंने ये। और अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा लगा देंगे पिज़्ज़ा सॉस। आप इसकी जगह केचप भी यूज़ कर सकते हैं।
पराठे में चीज़ के साथ केचप या पिज़्ज़ा सॉस यूज़ करने से बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है इन पराठों में। तो मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप इन्हें थोड़ा सा ज़रूर यूज़ करें। तो ये देखिए मैंने बहुत ही थोड़ा सा पिज़्ज़ा सॉस लगाया है, बहुत ज़्यादा नहीं लगाया है। और अब इसके ऊपर मैं स्प्रेड कर दूँगी घिसी हुई चीज़ इस तरह से। कोशिश करें कि कहीं भी ज़्यादा मोटी ना रहे ये चीज़, मतलब इस चीज़ की लेयर कहीं भी ज़्यादा मोटी ना रहे। और अब हम इसको बढ़िया सा चीज़ बर्स्ट वाला फ्लेवर देने के लिए इसके ऊपर लगाएँगे एक चीज़ स्लाइस। आप ये बिल्कुल ट्राई करके देखें, चीज़ स्लाइस लगाने से इसका जो टेस्ट है बिल्कुल नेक्स्ट लेवल चीज़ी आता है। और अब हम ये जो पराठा है उसके कॉर्नर्स पे लगा दे रहे हैं थोड़ा सा पानी, क्योंकि अभी हम इसके ऊपर एक लेयर और रखेंगे और उसको चिपकाने के लिए पानी हम इसमें लगा दे रहे हैं कॉर्नर्स पे। तो ये देखिए इस तरह से दूसरी लेयर रख के आप कॉर्नर्स को सील कर दीजिए और कोशिश करें कि बीच में काफ़ी ज़्यादा हवा नहीं रहे। आप चाहें तो इसको हल्का सा कॉर्नर्स पे से फोल्ड भी कर सकते हैं, जिससे कि ये चीज़ बिल्कुल बाहर नहीं निकलेगा। मैं ऐसा नहीं कर रही हूँ। तो अब हमने ले लिया है एक तवा और इसको हल्का सा ऑयल कर लेंगे, ग्रीस कर लेंगे आई I mean mean. और अब हमने इसके ऊपर डाल दिया है हमारा Cheese paratha सिकने के लिए। तो ये देखिए थोड़े से बबल्स कॉर्नर पे बनने शुरू हो गए हैं, यानी कि हमारा पराठा जो है सिकना स्टार्ट हो गया है। अब मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है साइड्स पे और इसको पलट दिया है इस तरह से, और इस तरफ मैं इसके ऑयल लगा दे रही हूँ। और अब हम दूसरी तरफ भी ऑयल लगा देंगे। पराठा अच्छे से सिकना शुरू हो गया है। मैं इसको मीडियम फ्लेम पे सेक रही हूँ। अगर आप लो फ्लेम पे इसको सेकेंगे तो हो सकता है पराठा थोड़ा हार्ड हो जाए, इसीलिए कोशिश करें कि इसे मीडियम फ्लेम पे ही बनाएं। और क्योंकि हमने इसमें दो लेयर्स लगाई हैं तो अगर हाई फ्लेम पे बनाएंगे तो ये कच्चा रह सकता है। तो ये देखिए हमारा पराठा बनके बिल्कुल रेडी है। और अब हम इसको कट कर लेते हैं। ये इस समय बहुत इसके अंदर गर्म चीज़ है, इस चीज़ का ध्यान रखें। सर्व करने से पहले इस तरह से कट कर लें। आप चाहें तो चाकू के हेल्प से भी इसको इस तरह से कट कर सकते हैं। इससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ जो है किसी के हाथ को जलाएगी नहीं। और मैंने इस तरह से इसके पीसेस अलग कर दिए हैं। और अब आप इसको सर्व कर सकते हैं केचप, चटनी या किसी भी इस तरह की डिप के साथ। ये अचार के साथ भी बहुत टेस्टी लगते हैं।
तो ये देखिए कितना बढ़िया Cheese पुल बन रहा है और बहुत ही ज़्यादा चीज़ी बने हैं ये पराठे। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखें। I am sure आपके घर के बच्चे इस रेसिपी के, इस पराठे के फ़ैन हो जाएंगे और आपसे ऑलमोस्ट रोज़ ही इसे डिमांड करेंगे। तो आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हमारी अगली रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी कुकिंग।